हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Jatin Garg, physician, Jaspur metro hospital से आज पहली बार आपके सामने आ रहा हूँ। ये मेरा पहला video है तो थोड़ा सा नर्वस भी हूँ, बट देखते हैं, स्टार्ट करते हैं, जैसा लगेगा बताइएगा ज़रूर। तो आज हम एक बहुत ही कॉमन टॉपिक डायबिटीज़ या मधुमेह जिसे लोग कहते हैं, उसके बारे में कुछ जानकारी साझा करने आए हैं। सबसे पहले तो डायबिटीज़ होता क्या है। डायबिटीज़ जिन लोगों के शरीर में इंसुलिन की मात्रा कम हो जाती है तो उनके शरीर में शुगर का लेवल बढ़ने लगता है। ये किसी के साथ भी हो सकता है, परिवार में चलना इसकी एक आम बात है। इसके कई सारे लक्षण हैं जिसके आधार पर हम ये सोच सकते हैं कि हमें डायबिटीज़ चेक कराना चाहिए, जैसे कि पेशाब का ज़्यादा आना, प्यास ज़्यादा लगना, भूख ज़्यादा लगना, शरीर में दर्द रहना, थकावट रहना, बार बार फोड़े फुंसी होना, ज़ख्म होना, और सबसे कॉमन जो आपके परिवार में या आपके माता पिता में या दादा दादी में चला आ रहा हो, ऐसे लोगों को डायबिटीज़ होने के लक्षण बहुत ज़्यादा रहते हैं। डायबिटीज़ को कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। इसे आप जल्दी अगर पहचान लें तो बिना दवाइयों के भी कंट्रोल कर सकते हैं। आप योगा से, व्यायाम से, अपने खाने पीने में कंट्रोल कर कर, एक्सरसाइज कर कर इसको कंट्रोल कर सकते हैं। कुछ लोग इन लक्षणों को नज़रअंदाज कर देते हैं। उन लोगों को डायबिटीज़ के लिए बहुत ज़्यादा सतर्क रहने की ज़रूरत है। अगर वो नहीं रहते हैं तो उनके शरीर में डायबिटीज़ से होने वाले दुर्व्यवहार देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि इनके गुर्दों पे असर हो सकता है, नसों की कमज़ोरी हो सकती है, आंखों से दिखना कम हो सकता है, दिल की बीमारियां हो सकती हैं और भी कई इसके बुरे लक्षण हैं। ऐसे लोगों को नियंत्रित अपने डायबिटीज़ को चेक करना चाहिए। एक जांच होती है हमारी H B A one C, मैं फिर से दोहराता हूँ, H B A one C, जो आपके लास्ट के तीन महीने की डायबिटीज़ कंट्रोल को चेक करता है। उसकी एक नियंत्रित वैल्यू है साढ़े छः से सात के बीच में या उससे कम। अगर साढ़े छः से ज़्यादा आती है तो आपको डायबिटीज़ को और ज़्यादा कंट्रोल करने की ज़रूरत है। कुछ लोगों का ये मानना है कि अगर हम दवाई खाएंगे या हम इसके लिए कुछ और जैसे इंजेक्शन्स आते हैं वो लेंगे तो हमें इनकी आदत पड़ जाएगी। लेकिन अगर आप डायबिटीज़ को कंट्रोल नहीं करेंगे तो जैसे एक दीमक पूरी लकड़ी को खा जाती है, डायबिटीज़ आपके पूरे शरीर को खा जाएगा। इसको कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, इसके कई सारे लक्षण हैं, कई सारे इसके दुर्व्यवहार हैं। अब बात करते हैं कि इसका इलाज क्या है। सबसे पहले तो बिना इलाज कर भी आप इसको कंट्रोल में कर सकते हैं, जैसे कि आप एक्सरसाइज करिए, आप व्यायाम करिए, आप वॉक करिए, आप इसको नियंत्रित चेक करिए, खाने खाने पीने में अपना कंट्रोल करें।
नहीं हो पा रहा है तो उसके बाद आप कुछ दवाइयों से स्टार्ट कर सकते हैं अपने डॉक्टर की सलाह से। शुरू में कम मात्रा की दवाइयों से ही आप इसे कंट्रोल कर सकते हैं। अगर नहीं हो पाता है तो फिर बहुत सारी दवाइयां हैं। कुछ लोगों में, यहाँ तक बच्चों में कई बार हमें इंसुलिन का यूज़ करना पड़ जाता है। इंसुलिन एक तरह का इंजेक्शन है, जो शरीर में इंसुलिन नहीं बन रहा है उसको हम इंजेक्शन द्वारा आपके शरीर में पहुंचाते हैं ताकि शुगर की मात्रा को कंट्रोल किया जा सके। अब ये हमारे सामने बहुत कॉमन है, लोग कहते हैं सर इंसुलिन की आदत पड़ जाएगी। आदत तो दवाइयों की भी पड़ती है आपको, और नहीं भी लेंगे तो उसके दुर्व्यवहार बहुत ज़्यादा होंगे। तो नियंत्रित रूप में अपना इंसुलिन, उसकी डोज अपने डॉक्टर की सलाह से ले सकते हैं। अपने डायबिटीज़ को कंट्रोल में रखिए, स्वस्थ रहिए और एक खुशहाल जीवन जिए।